तो क्या आपकी मोकामा में सब कुछ बदलने वाला है? छोटे सरकार की वहां से सत्ता उखड़ जाने वाली है? क्योंकि लोग कह रहे हैं कि मोकामा के दो लड़के अब एक साथ हैं। दो लड़के कौन? तो एक सूरजभान सिंह, दूसरे लल्लन सिंह, और दोनों लड़के मोकामा के मिलकर मोकामा में अनंत सिंह को टक्कर दे रहे हैं। और अब इस समय जो खबर चल रही है उसके मुताबिक Yogi Adityanath मोकामा में सोनम देवी के प्रचार के लिए पहुंच सकते हैं। अगर Yogi Adityanath पहुंचते हैं तब Yogi Adityanath का अपना एक अलग प्रभाव होगा और Yogi Adityanath के मोकामा में चुनाव प्रचार को लेकर मीडिया में चर्चा तेज हो चली है। कहा जा रहा है कि इस बार मोकामा का पूरा का पूरा जो गणित है, समीकरण है, वो सब कुछ बदल जाएगा, क्योंकि इस बार मोकामा के दो लड़के, हमने बताया कि सूरजभान सिंह और लल्लन सिंह एक साथ हैं और एक तरफ लल्लन सिंह की पत्नी सोनम देवी भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, तो दूसरी तरफ अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी राजद से हैं। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां Bhavani decor private limited tiles, marble और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको भी अपने सपनों का घर बनवाना है तो इनसे संपर्क कीजिए। और अगर आपका घर मुजफ्फरपुर के कहीं बाहर है फिर भी यह लोग बेहद ही सस्ते और किफायती दाम में आपके घरों तक टाइल्स और मार्बल पहुंचाएंगे और आपके सपनों के घर को बनाने में आपकी मदद करेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए नीचे आपको एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर कॉल कीजिए और बातचीत कीजिए। अब वापस आते हैं मोकामा के उपचुनाव वाले रण पर। मोकामा में पूरा का पूरा माहौल एकदम बन चुका है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी दशकों बाद वहां से चुनाव लड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी दशकों से वहां पर चुनाव नहीं लड़ रही थी, बल्कि जदयू लड़ रही थी। लेकिन इस बार जब भाजपा को मौका मिला तो भाजपा ने तेजस्वी यादव की पार्टी राजद के लिए प्रश्न खड़ा कर दिया। प्रश्न यह कि क्या तेजस्वी यादव का जो दावा है मोकामा पर, या कह लीजिए कि अनंत कुमार सिंह की जो पकड़ है वो बरकरार रह पाएगी। यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि मोकामा में लल्लन सिंह जो कि वहां से चुनाव लड़ते रहे हैं, कई दफा तो ऐसा हुआ है कि अनंत कुमार सिंह बहुत कम अंतर से वहां से चुनाव जीत सके हैं और अब इस बार लल्लन सिंह की पत्नी नीलम देवी भाजपा से चुनाव लड़ रही हैं। यहां पर गौर करने वाली बात है कि इसके पहले जब भी लल्लन सिंह चुनाव लड़ते थे तो कभी पप्पू यादव की पार्टी जाप से चुनाव लड़ चुके हैं, तो कभी जो लोक जनशक्ति पार्टी थी उससे चुनाव लड़ चुके थे, लेकिन अब तक भाजपा से वहां पर लल्लन सिंह ने कभी चुनाव नहीं लड़ा। तो कुल मिलाकर इस बार भाजपा का अपना बेस वोट होगा, दूसरी तरफ लल्लन सिंह का वोट होगा, तीसरी बात की सूरजभान सिंह का समर्थन। और इस समय जो मीडिया में खबर चल रही है कि Yogi Adityanath मोकामा में चुनाव प्रचार करने जाएंगे, सोनम देवी के समर्थन में वो चुनाव प्रचार करेंगे और अनंत सिंह को हराने के लिए वहां से राजद के उम्मीदवार कह लीजिए कि नीलम देवी को हराने के लिए Yogi Adityanath मोकामा पहुंच सकते हैं।
कुल मिलाकर मोकामा उपचुनाव का पूरा का पूरा जो माहौल है, आज से दस दिन पहले तक कहा जा रहा था कि अनंत कुमार सिंह एकदम कंफर्म है, उनकी पत्नी नीलम देवी का जितना तय है, लेकिन अब धीरे धीरे माहौल बदल रहा है। वहां पर माहौल यह भी बन रहा है कि अनंत कुमार सिंह मोकामा के नहीं है, कहा जा रहा है कि अनंत कुमार सिंह तो बाढ़ के हैं, बल्कि जो लल्लन सिंह हैं वो मोकामा के हैं और अनंत कुमार सिंह तो इतने दिन से लगातार विधायक बन रहे हैं। तो कई जगहों पर लोग कह रहे हैं कि अब की बदलाव की भी जरूरत है। अब भारतीय जनता पार्टी इस बार वहां पर चुनावी मैदान में है। भाजपा की तरफ से पूरी शक्ति झोंकी जा रही है कि किसी भी प्रकार से मोकामा के उपचुनाव में राजद को रोका जाए और अगर मोकामा में अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी को और राजद के उम्मीदवार को भाजपा रोक देती है, तब आगे आने वाले राजनीतिक भविष्य पर भी इसका बेहद गहरा असर पड़ेगा। बेहद गहरा असर यह कि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता होंगे, जो नेता होंगे, उनको एक रास्ता दिखेगा कि हाँ, राजद और नीतीश कुमार अगर एक साथ भी रहेंगे फिर भी उनको हराया जा सकता है। और मोकामा का जो पूरा का पूरा समीकरण है वो कुछ ऐसा है कि अगर भाजपा वहां से जीत जाती है तब निश्चित तौर पर भाजपा के कार्यकर्ताओं का, नेताओं का उत्साह कई गुना बढ़ जाएगा। कुल मिलाकर अगर मोकामा में Yogi Adityanath पहुंचते हैं तब एक अलग माहौल बनेगा। योगी Yogi Adityanath वैसे भी जब कहीं जाते हैं तब कहा जाता है कि ध्रुवीकरण में वो नंबर वन है। मतलब कि अगर वो वहां पर जाकर कहीं रैली करते हैं तब ध्रुवीकरण की जो कोशिश होती है वो सौ प्रतिशत सफल हो जाती है। और क्या भाजपा मोकामा में ऐसा कोई प्रयोग करेगी, यह आगे आने वाला भविष्य बताएगा। लेकिन फिलहाल मोकामा में अनंत कुमार सिंह और लल्लन सिंह आमने सामने हैं, दोनों बाहुबली की पत्नियां आमने सामने हैं और मैदान में जो चुनाव है वो बेहद दिलचस्प मोड़ पर है। बाकी आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, वो हम जनता जंक्शन के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।